अविशेक कुमार और मनारा चोपडा का जल्द आने वाला है दोस्तों नया म्यूजिक वीडियो जी हाँ जिसकी शूटिंग भी शुरू हो चुकी है लेकिन शुरू तो हुई है लेकिन मनारा और अविशेक को ना जाने किसकी बुरी नजर लग गई क्योंकि नए गाने की ऐसा क्या हुआ ये बात आप सभी दर्शकों को बताएंगे दोस्तों हम आज के इस खास रिपोर्ट में लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूटूब चैनल क्विक टिवी न्यूज को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो सबसे पहले क्विक ट 2017 के खत्म होने के बाद जितने भी कंटेस्टेंट है उनको बहुत बढ़िया बढ़िया जो है वो काम मिल गया जैसे अभिशेक कुमार की बात करें तो मनारा चोपड़ा के साथ उनका म्यूजिक वीडियो आने वाला है खत्रों के किलाड़ी की 14 सीजन में भी वो नजर आए अभिशेक कुमार और मनारा चोपड़ा की तो यह चोगाने वाली है क्योंकि अभिशेक और मनारा का गाना सबसे पहले आने वाला है सबसे पहले ही आपको देखने को मिलेगा अभिशेक और मनारा जो कि एक दूसरे को पसंद करते भी थे नहीं भी करते थे इनके वीच में लेकिन इनकी chemistry को दर्शकों ने काफी जादा पसंद किया और इसे ही देखते हुए इनको music video में लिया गया और music video की shoot के वक्त भी अभिशेक और मनारा काफी जादा जो है वो खुश थे काफी जादा खुश थे लेकिन ये खुशी जो है दो पल की खुशी थी बताना चाहते है दोस्तों यहाँ पर अभिशेक कुमार और मनारा चुपडा के नए music video के set पर लग गया दोस्तों आग जी हाँ आग लग गया और उस आग के चलते पूरे के पूरे music video को बहुती घंटे जो है वो रोका गया ऐसी खबरे जो है वो निकल कर सामने आ रही है हाला कि अभिशेक क कुमार और मनारा चुपडा को कुछ नहीं हुआ ये खबरे भी निकल कर सामने आ रही है लेकिन जो नए music video के set पर जो आग लगे उससे भारी भरकम जो है वो नुकसान हुआ है ऐसी बाते ऐसी खबरे जो है वो निकल कर सामने आ रही है ये बड़ी update बड़ी खबर जो है इस वक्त की ये ही निकल कर सामने आ रही है बताना चाहते हैं मनारा और अभीशेख बिलकुल पूरी तरह से ठूइक है अब shooting जो है वो दोबार से शुरू हुई या नहीं हुई इस पर भी बड़ी update निकल कर सामने आ रही है कि दोबार से shooting शुरू हो गई है लेकिन बताना चाह आते हैं काफी देर जो है शूटिंग रुकी गई शूटिंग रुकी गई रुकी गई इस आग लगने के चलते तो ये खबर निकल कर सामने आ रही है आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही दोस्तों और बिग बॉस सीजन 17 के सारे के सारे कंटेस्टेंस की अपडेट जो है आपको यूही मिलते रहेगी पलपल की आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही